हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल study material पे। फ्रेंड्स, जो आपकी हमने Haryana GK test series start की थी आपके आने वाले haryana cet group d exam या फिर HSSC screening, कोई भी आपका एग्जाम हो जहाँ पे आपकी Haryana GK पूछी जाए सभी के लिए। फ्रेंड्स, अब इन टेस्ट सीरीज में हम थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारे बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि मैडम इन टेस्ट सीरीज को आप हमें TOPIC WISE करा दीजिए, जिससे क्या है हमारा टॉपिक भी क्लियर होता चले और हमारी Haryana GK कंप्लीट हो जाए और साथ में इन टेस्ट सीरीज से हमारा क्या है एनालाइज भी हो। तो इसी तरह से हम टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। यहाँ पे हम आपको TOPIC WISE, जैसे कि आपका यहाँ पे टॉपिक लिया है हरियाणा के संसाधन, खेल परिसर, खनिज संपदा व ऊर्जा, ये आपका टॉपिक है। इस टॉपिक से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक से आपके जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन हैं जो पिछले एग्जामों में बने हैं और आगे बनेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने लिए हुए हैं, इनको विद एक्सप्लेन मैं अच्छे से करूँगी, जिससे क्या है आपका ये टॉपिक भी क्लियर हो जाए और साथ में आप यहाँ पे आप आंसर देना, जिससे क्या है आपका भी एनालाइज हो, क्योंकि आपने ऑलरेडी ये चीज़ें की होंगी, ठीक है। तो आपका दो दो बेनिफिट इस वीडियो से मिलेंगे, इन वीडियो से मिलेंगे, जिससे क्या है आप अपना एनालाइज भी कर पाओगे और साथ में अपनी Haryana GK भी आप TOPIC WISE कंप्लीट कर पाओगे। बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी सीरीज, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर देना, ठीक है। और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है सभी बच्चों को, जिससे क्या है आने वाली वीडियोस भी आपको मिल जाए। आपके लिए सीरीज बहुत ही हेल्पफुल रहेंगी, आपका कोई भी हरियाणा का एग्जाम हो जहाँ पे आपकी Haryana GK आए। इसी तरह से हमने आपकी करंट अफेयर्स की सीरीज भी स्टार्ट की हुई है, उसमें हम आपकी कंप्लीट करंट अफेयर्स करा रहे हैं और वन लाइनर क्वेश्चन के साथ, तो आप उस वीडियो को भी ज़रूर फॉलो करें। तो चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करेंगे। जय माँ सरस्वती। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, अजय राणा का संबंध किस खेल से है? ऑप्शंस आपके पास थे कुश्ती, फुटबॉल, क्रिकेट, हॉकी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आपका क्रिकेट। अजय राणा का संबंध रहेगा आपका क्रिकेट खेल से, ठीक है। अजय राणा का जन्म हुआ था भाई तेरह दिसंबर उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ इक्यासी में, तो ये चीज़ भी याद रखनी है अजय राणा से संबंधित। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। सेकंड क्वेश्चन है आपका, संदीप सिंह का किस खेल के साथ संबंध है? हॉकी, ये हॉकी नहीं है, ये हॉकी है, ठीक है। कबड्डी, फुटबॉल, क्रिकेट। तो संदीप सिंह का संबंध पूछा है कि किस खेल से है, तो संदीप सिंह का संबंध रहेगा भाई आपका हॉकी, हॉकी से, ठीक है। ये हॉकी नहीं है, ये हॉकी है। हॉकी खेल से संबंधित हैं आपके संदीप सिंह। संदीप सिंह हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले से हैं और इनका जन्म हुआ था भाई आपका सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ छियासी में हुआ था, ठीक है। उन्नीस सौ छियासी में इनका जन्म हुआ था, सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ छियासी में इनका जन्म हुआ था कुरुक्षेत्र जिले में। तो ये चीज़ भी याद रखना है, हॉकी के खिलाड़ी हैं ये और हॉकी टीम के पूर्व कप्तान भी रह चुके हैं। तो ये आपको संदीप सिंह से ये चीज़ें याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे फ्रेंड्स। थर्ड नंबर क्वेश्चन आपका, खिलाड़ियों और उनके खेल के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? ऑप्शन आपके विजेंद्र सिंह मुक्केबाजी, कपिल देव क्रिकेट, ममता खरब निशानबाजी, गीता जोशी ट्रैक एवं फील्ड एथलेटिक। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो इस क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर रहेगा, ठीक है, यहाँ पे क्या पूछा भाई आपको, गलत युग्म, ठीक है, गलत युग्म पूछा है, तो यहाँ पे जो आपका गलत हो जाएगा क्वेश्चन तो वो हो जाएगा आपका गीता जोशी, ठीक है।
यहाँ पे आपका विजेंद्र सिंह मुक्केबाजी से संबंधित है, कपिल देव सभी को पता है क्रिकेट खेल से संबंधित है, ममता खरब निशानेबाजी से संबंधित है, गीता जोशी, ठीक है, यहाँ पे आपका ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ये आपका जो गीता जोशी है ये आपकी फील्ड एथलेटिक नहीं है ना, तो ये आपका गलत हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि यहाँ पे क्या पूछा है, गलत पूछा है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है आपको। अब चलेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, पटौदी नगर से किस क्रिकेट खिलाड़ी का संबंध है? कपिल देव का, नवाब मंसूर अली का, वीरेंद्र सहवाग या फिर अजय रात्रा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा नवाब मंसूर अली रहेगा, ठीक है, मतलब सेकंड नंबर क्वेश्चन इसका राइट रहेगा, नवाब मंसूर अली खान पटौदी, ठीक है, इनका संबंध रहेगा भाई आपका पटौदी नगर से, याद रखना है। इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ इकतालीस, गुरुग्रामा के समीप स्थित है पटौती, ठीक है, उन्हीं के नाम पर इनका नाम पड़ा था, ये चीज़ें आप उनको याद रखना है। नवाब पटौती तथा टाइगर के नाम से भी इनको जाना जाता है, तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है नवाब मंसूर अली से संबंधित। फाइव नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा मुखा, मुखा, मुखा फाइव नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा मुख्यालय किस नगर में स्थापित है? गुरुग्राम, पानीपत, करनाल, फरीदाबाद। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा मुख्यालय गुरुग्राम में स्थित है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा, गुरुग्राम से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर सिक्स रहेगा, भारत के लिए मुक्केबाजी में सर्वप्रथम ओलंपिक पदक किसने हासिल किया था? ऑप्शन आपके विकास यादव, विजेंद्र सिंह, जगदीश सिंह, गिरवर सिंह। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा भाई वी विजेंद्र सिंह। भारत के लिए मुक्केबाजी में सर्वप्रथम ओलंपिक में पदक विजेंद्र सिंह ने हासिल किया। इन्होंने बीजिंग ओलंपिक वर्ष 2008 में मुक्केबाजी की स, में स, उन्होंने कांस्य पदक जीता था, ठीक है। तो आपको ये चीज़ भी याद रखनी है, किसमें जीता था भाई? 2008 में मुक्केबाजी में आप इन्होंने कांस्य पदक जीता था। इन्होंने एशियाई खेल वर्ष 2014 में स्वर्ण पदक भी जीता। इन्हें 2011 में राजीव गांधी रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। तो आपको ये सारी चीज़ें याद रखनी है। विजेंद्र सिंह से फिर से रिपीट कर देती हूँ, इन्होंने 2014 में एशियाई खेल में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता, 2011 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया था और 2008 में इन्होंने मुक्केबाजी में क्या जीता था भाई? कांस्य पदक जीता। तो ये पूछे जाते हैं विजेंद्र सिंह से रिलेटेड चीज़ें, तो आपको सारी मैंने बता दी हैं। अगर विजेंद्र सिंह से चीज़ें आएंगी तो यहीं से आएंगी, इनसे बाहर नहीं जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। हरियाणा में नई खेल नीति को स्वीकार किया था। ऑप्शंस आपके सामने हैं, 15 अगस्त 2008, 26 जनवरी 2009, 21 अगस्त 2009 या फिर 23 अप्रैल 2018। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भाई आपका डी, 23 अप्रैल 2018। हरियाणा ने नई खेल नीति को 23 अप्रैल 2018 को स्वीकार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। एट नंबर क्वेश्चन आपका, ककरोई माइक्रो जल विद्युत परियोजना किस नहर नहर पर बनी? तो ये बनी थी भाई, नगर नहीं है ये नहर है, ठीक है, नहर है ये ये हो जाती है जब टाइपिंग करते हैं तो अब ये मिस्टेक्स हो जाती हैं, तो मैं आपको ये सही करा दूंगी साथ में। तो ये बनी थी आपकी पश्चिम यमुना नहर पर। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ निन्यानवे में इस नहर की स्थापना हुई थी, उन्नीस सौ निन्यानवे में। और किस जिले में है ये नहर? सोनीपत में है। तो ये चीज़ें भी याद रखना है आपको, ककरोई माइक्रो जल विद्युत परियोजना नहर से, ठीक है, सोनीपत में है और आपकी बनी थी उन्नीस सौ निन्यानवे में। तो ये चीज़ें याद रखनी है। और इसमें एक चीज़ और पूछी जाती है, जल विद्युत की क्षमता जो है इसमें तीन सौ मेगावाट की है। जल विद्युत की जो क्षमता है तीन सौ मेगावाट में, एक एग्जाम में क्वेश्चन भी आया था तो मैंने ये भी बता दिया, तीन सौ मेगावाट है इसकी ककरोई नहर माइक्रो जल विद्युत परियोजना नहर। उसके बाद आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा नाइन नंबर, हरियाणा का राजकीय खेल कौन सा है? इजी क्वेश्चन है, सभी को आंसर भी पता होगा इस क्वेश्चन का। कबड्डी है, क्रिकेट, हॉकी या फिर कुश्ती। तो बताइए क्या राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। हरियाणा का राजकीय खेल पूछा है तो आपका कौन सा है भाई? कुश्ती है, सभी को पता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खेल नीति 2015 में खिलाड़ियों को कौन सी सुविधा दी जाती है? ऑप्शन है आपके सामने, पदक विजेता की राशि में वृद्धि, गाँव में आउटडोर खेलों की सुविधा, राष्ट्रीय खेल अकेडमी की स्थापना या फिर उपरोक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा उपरोक्त सभी रहेगा, ठीक है। नई खेल नीति 2015 में खिलाड़ियों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर की खेल सुविधाएं दी जाती हैं। पदक विजेता की राशि में वृद्धि की जाएगी, गांव में जो यहाँ पे दिया है आउटडोर खेलों की सुविधा भी है। तो ये सारी ही चीज़ें जो यहाँ पे मेंशन है, ये सारी ही चीज़ों की सुविधा दी जाएगी। और तो ये आपको याद रखना है, राष्ट्रीय अकेडमी की स्थापना की जाएगी, तो आपको इन सारी चीज़ों की सुविधा दी जाएगी खेल नीति दो हज़ार पंद्रह में खिलाड़ियों को। इस क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा भाई? Option number D. आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य के किन दो जिलों में पवन ऊर्जा परियोजना प्रस्तावित की जा रही है? तो ऑप्शन है आपके सामने पंचकुला, गुरुग्राम दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पंचकुला और गुरुग्राम दोनों ही, ठीक है, मतलब ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट। हरियाणा राज्य में दो स्थानों पर पंचकुला और आपका पंचकुला में कहाँ पे मोरनी हिल, ठीक है, ये आपको याद रखना है, और गुरुग्राम, इन दोनों में ही आपकी ये प्रस्तावित की जा रही है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो सी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नवीनीकरणीय ऊर्जा पार्क परियोजना एच पी सी एल कहाँ स्थापित किया जा रहा है? एच पी सी एल की जो फुल फॉर्म रहेगी Haryana power generation corporation limited, ठीक है, ये आपकी फुल फॉर्म रहेगी एच पी सी एल की। तो ये कहाँ स्थापित किया जा रहा है? ये आपके यमुनानगर में स्थापित किया जा रहा है, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा यमुनानगर। और यमुनानगर में एक गाँव है बूंदकला, वहाँ उस गाँव में ही स्थापित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, थर्टी नंबर क्वेश्चन रहेगा, हरियाणा का प्रथम सोलर पावर प्लांट किस जिले में स्थित है? चरखी दादरी, गुरुग्राम, भिवानी, पानीपत। तो ये चरखी दादरी में है, ठीक है, चरखी दादरी के नंदा गांव में ये हरियाणा का प्रथम सोलर पावर प्लांट स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका, अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा का मुख्यालय हरियाणा के किस जिले में है? गुरुग्राम में है, पानीपत में है, यमुनानगर या फिर पंचकुला। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा वो हो जाएगा आपका गुरुग्राम, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा का मुख्यालय हरियाणा के गुरुग्राम में स्थित है। सबसे बड़ा सौर ऊर्जा का रहेगा ये, ठीक है, आपको याद रखना है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ये आपका कहाँ पे रहेगा, ये मुख्यालय आपका गुरुग्राम में रहेगा। उसके बाद आपके नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे, अक्षय ऊर्जा भवन की स्थापना कहाँ की गई थी? सिरसा में, पानीपत में, करनाल में, गुरुग्राम में। अक्षय ऊर्जा भवन की स्थापना कहाँ की गई थी? तो ये आपकी हो जाएगी यहाँ पे पानीपत में, ठीक है, पानीपत में अक्षय ऊर्जा भवन की स्थापना की गई। ये आपको याद रखना है। कब की गई थी? एक जुलाई 2015 में।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हरियाणा ऊर्जा वर्ष कब होता है? हरियाणा ऊर्जा वर्ष कब होता है? ऑप्शन है 2011 है, 2000, 2010, 2009। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा भाई 2010। ठीक है, हरियाणा ऊर्जा वर्ष 2010, ऊर्जा मंत्री रंजीत सिंह चौटाला। तो इनसे ये चीज़ भी याद रखनी है, हरियाणा ऊर्जा वर्ष 2010 है, हो जाएगा, और ऊर्जा मंत्री रंजीत सिंह चौटाला से संबंधित है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हरियाणा ऊर्जा वर्ष कब होता है? 2011, 2000, 2010, 2009। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आपका 2010। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हरियाणा का राजकीय खेल क्या है? रिपीट हुआ क्वेश्चन, तो आंसर रहेगा इसका कुश्ती। ठीक है, दो खिलाड़ियों के बीच में होती है ये कुश्ती और ये हरियाणा का राजकीय खेल है। क्वेश्चन नंबर 18 रहेगा, हरियाणा का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? ऑप्शन आपके भीम पुरस्कार, हाली पुरस्कार, सूर सम्मान, भान भट्ट। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा। ये जो क्वेश्चन है ये अभी आपका haryana cet में भी आया था ये क्वेश्चन। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा भीम पुरस्कार रहेगा। ठीक है, भीम पुरस्कार हरियाणा राज्य का सर्वोच्च खेल पुरस्कार है और इस पुरस्कार में 5 लाख की नकद राशि दी जाती है। तो ये भी आपको याद रखना है। और यहाँ पे बता दूं मैं, जो ये हाली पुरस्कार है, भीम पुरस्कार में कितनी राशि दी जाती है भाई? 5 लाख की नगद। और यहाँ पे हाली पुरस्कार में 1 लाख की राशि दी जाती है। और यहाँ पे जो ये सूर, सूर सम्मान है, ठीक है, सूर सम्मान में आपकी 1,15,000 की नगद राशि दी जाती है। तो आपको ये चीज़ें भी याद रखनी है। ठीक है, इन तीनों की राशि मैंने आपको बता दी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। 19 क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप अवार्ड में कितनी राशि दी जाती है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, महाराणा प्रताप अवार्ड जो खिलाड़ी, खिलाड़ी जीवन भर खेलों को बढ़ावा देते हैं उन्हें दिया जाता है नगद राशि 2 लाख रुपए। तो इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप अवार्ड में कितनी राशि दी जाती है? तो ऑप्शन है आपके पास 6 करोड़, 2 लाख, 25 लाख, 10 लाख। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा वो हो जाएगा भाई आपका महाराणा प्रताप अवार्ड जो खिलाड़ी जीवन भर खेलों को बढ़ावा देते हैं उन्हें दिया जाता है नगद राशि 2 लाख। ठीक है, 2 लाख रहेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भिवानी बॉक्सिंग क्लब की स्थापना कब की गई थी? 31 जनवरी 2010, 22 मई 2006, 21 मार्च 2003, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा आपका हो जाएगा भाई 21 मार्च 2003। भिवानी बॉक्सिंग क्लब की स्थापना 21 मार्च 2003 को की गई थी। तो इसका आंसर रहेगा आपका option number C. Next question आपका, राष्ट्रीय एरो स्पोर्ट्स सेंटर का नाम बदलकर क्या रखा गया? ऑप्शन आपके पास Rajiv Gandhi aero sports centre, Sonipat Sai centre, इनमें से कोई नहीं या फिर उपरोक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका राजीव गांधी एरो स्पोर्ट्स सेंटर। ठीक है, आपको याद रखना है, प्रथम एरो स्पोर्ट्स सेंटर की स्थापना जो हुई थी 21 जनवरी 2010 को की गई थी और इसका जो नाम है बदलकर किया गया था भाई आपका Rajiv Gandhi aero sports centre. Next question आपका, अमित मिश्रा किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट, हॉकी, कुश्ती, गोल्फ। अमित मिश्रा, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा आपका क्रिकेट से है, ये संबंधित है आपकी क्रिकेट से। क्रिकेट से कपिल देव और ठीक है नवाब मंसूर अली, पटौती, अजय राणा, जोगिंदर शर्मा है और एक आपके युजवेंद्र चहल, अमित, ठीक है ऊपर पढ़ाया था अजय जडेजा, इनका संबंध आपका क्रिकेट खेल से है। तो ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, याद रखना है। कुश्ती में भाई आपकी गीता जोशी, ठीक है गीता फोगाट, सॉरी कुश्ती में आपकी गीता फोगाट है।
आपको याद रखना है। और हॉकी में कौन है भाई? हॉकी से प्रीतम रानी, ठीक है, ये आपको याद रखने हैं, ये आपके खेलों से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, सविता पुनिया व ममता खरब किस खेल से संबंधित है? ये गलत है, यहाँ पे किस लिखा है, यहाँ पे किस खेल से से प्रसिद्ध हैं ये दोनों? तो कुश्ती है, बैडमिंटन, हॉकी, निशानेबाजी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा हॉकी रहेगा, हॉकी, ठीक है। तो ये हॉकी से आपकी प्रसिद्ध हैं ये दोनों, आपकी सविता पूनिया और ममता खरब, तो याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जिम्नास्टिक खेल से संबंधित है। ऑप्शन आपके निर्मल गुलिया, अनूप सिंह, अभिनव लोहान या फिर गगन नारंग। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? निर्मल गुलिया, ठीक है, ये रहेंगे इस क्वेश्चन के राइट आंसर। जिम्नास्टिक खेल से संबंधित है आपके निर्मल गुलिया, तो याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ट्वेंटी फाइव, बैडमिंटन खेल में प्रसिद्ध खिलाड़ी कौन से हैं? ऑप्शन है आपके सविता पुनिया, हवा सिंह, साइना नेहवाल, साक्षी मलिक। तो राइट आंसर रहेगा आपका यहाँ पे साइना नेहवाल। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आपका, हरियाणा राज्य में शहीद भगत सिंह स्टेडियम कहाँ स्थित है? रेवाड़ी में, सिरसा में, भिवानी में, हिसार में। तो इसका राइट आंसर रहेगा आपका सिरसा में, ठीक है, शहीद भगत सिंह स्टेडियम आपका सिरसा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई आपका, और यहाँ पे बता दूं मैं आपका जो हिसार है ना, हिसार यहाँ पे आपका महावीर स्टेडियम है, ठीक है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। और आपका भिवानी में, यहाँ पे भिवानी में आपका कौन सा स्टेडियम है? भीम स्टेडियम। तो ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, भीम स्टेडियम तो भिवानी में है, बहसे भीम बहसे भिवानी, ठीक है। और आपका ये याद कर लेना, हिसार में कौन सा भी महा महावीर स्टेडियम। और भगत सिंह स्टेडियम, कंफ्यूजन नहीं होना, इसलिए मैं ये सारी चीज़ें इसी में बता रही हूँ इस क्वेश्चन में। और जो यहाँ पे आपका है शहीद भगत सिंह स्टेडियम, ये कहाँ पे भाई आपका सिरसा में, ठीक है, यहाँ पे सिरसा में हो जाएगा। और रेवाड़ी बच गया, रेवाड़ी में भी है स्टेडियम एक, राव तुलाराम स्टेडियम, ठीक है, राव तुलाराम स्टेडियम। तो ये चारों स्टेडियम आपको याद रखने हैं, यानी चारों जिलों में स्टेडियम है और इनके जो स्टेडियम है भीम, महावीर और राव तुलाराम, और ठीक है, ये आपका पूछा ही गया, गया है शहीद भगत सिंह, तो ये चारों पूछे जाते हैं एग्जाम में, आगे पूछे जा सकते हैं। उसके बाद फरीदाबाद में कौन सा स्टेडियम है? Nahar stadium, Shivaji stadium, Karan stadium, Dronacharya stadium. तो बताइए राइट आंसर क्या रहेगा? देखो इस क्वेश्चन में भी बहुत सारे क्वेश्चन आपके क्लियर होंगे। सबसे पहले बता दूं, फरीदाबाद में आपका जो स्टेडियम है भाई वो है आपका नाहर स्टेडियम, ठीक है, आपका नाहर स्टेडियम है आपके फरीदाबाद में। उसके बाद जो शिवाजी स्टेडियम है ना आपका, ये शिवाजी स्टेडियम आपका पानीपत में है। कहाँ पे आपका? पानीपत में। या तो आपसे पूछ लेगा कि पानीपत में बताइए कौन सा इनमें से कौन सा स्टेडियम है, या फिर इसे यहाँ पे दे दिया आपको बताना है कि ये कौन से, ये जो स्टेडियम का नाम दे दिया शिवाजी स्टेडियम, नाहर सिंह स्टेडियम, तो बताइए कौन से जिले में। तो इस तरह से क्वेश्चन आते हैं इस टॉपिक से, ठीक है, आपके सारे ही कवर अप हो जाएंगे। मैंने मैंने कोशिश की है जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन आपके लेने की, तो इस तरह से मैं आपको टॉपिक वाइज जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन देंगे सारे ही आपको कवर कराने की कोशिश करूँगी, जितने क्वेश्चन एग्जाम में बने थे आगे बन सकते हैं, और जो चीज़ें रह जाएंगी वो मैराथन क्लासेस जब एग्जाम पे मैं वो भी आपको क्लियर करा दूंगी। मैं आपको सारी ही चीज़ें क्लियर कराऊंगी, आप चैनल पर जुड़े रहना। Haryana GK की गारंटी मैं लेती हूँ, क्वेश्चन के थ्रू मैं आपको सारी चीज़ें कवर अप करा दूंगी, और बार बार जब चीज़ें रिपीट होंगी आपके सामने तो आपको चीज़ें याद भी हो जाएंगी, ठीक है। तो आपका शिवाजी स्टेडियम पानीपत में है भाई, याद रखना है सभी को। और यहाँ पे जो आपका करण लिखा है, करण इस तरह से लिखा जाएगा, करण स्टेडियम, ठीक है। करण स्टेडियम कहाँ पे आपका? करनाल में है, ठीक है। इजीली याद हो जाएगा ये तो, करण से, ठीक है, करनाल, तो ये आपको याद रखना है। और द्रोणाचार्य स्टेडियम बच गया, द्रोणाचार्य स्टेडियम आपका कुरुक्षेत्र में है, है ना, ये भी इजी याद हो जाएगा, कुरुक्षेत्र में है। तो ये आपको याद रखने हैं सारे स्टेडियम इस क्वेश्चन के। उसके बाद आपका ट्वेंटी एट क्वेश्चन है, विल्ट फुटबॉल स्टेडियम हरियाणा के किस जिले में स्थित है? यमुनानगर में, रोहतक में, पंचकुला में, लाहौली में। तो बताइए राइट आंसर क्या रहेगा इस क्वेश्चन का। विल्ट फुटबॉल स्टेडियम पूछा है किस जिले में स्थित है, तो आपका राइट आंसर रहेगा भाई यमुनानगर में, ठीक है, यमुनानगर जिले में है विल्ट फुटबॉल स्टेडियम, तो याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। गुरुग्राम में स्थित, गुरुग्राम में स्थित खेल परिसर कौन सा है? ऑप्शंस आपके पास Rao Tularam stadium, Dronacharya stadium, Bhim stadium या फिर नेहरू, नेहरू देवी लाल स्टेडियम। ये है यहाँ पे गलती से लगा है, वे आएगा नेहरू व देवीलाल स्टेडियम, ठीक है। तो इसका क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा गुरुग्राम में स्थित खेल परिसर, तो ये नेहरू व देवीलाल स्टेडियम है, ठीक है, नेहरू व देवीलाल स्टेडियम है आपके गुरुग्राम में। और यहाँ पे मैंने आपको बता दिया था राम तुलाराम कहाँ पे था, रेवाड़ी में। हाँ, द्रोणाचार्य मैंने अभी बताया आपको कहाँ पे भाई आपका कुरुक्षेत्र में। और भीम भी मैंने आपको बता दिया, भीम स्टेडियम आपका भिवानी में है ना, भय से भीम और भय से भिवानी। तो इस तरह से आप कनेक्शन बिठा के इनको याद कर सकते हो और लंबे समय तक याद रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, जहाँ आरा बाग स्टेडियम किस जिले में निर्मित है? जहाँ आरा, जहाँ आरा बाग स्टेडियम। ऑप्शन है आपके सामने झज्जर, सोनीपत, अंबाला, जींद। तो ये इस क्वेश्चन का जो आंसर रहेगा आपका ए हो जाएगा, ठीक है, झज्जर, झज्जर में है आपका जहाँ आरा बाग स्टेडियम, याद रखना है। सोनीपत में कौन सा है भाई? सोनीपत में आपका सुभाष स्टेडियम स्थित है। और अंबाला में है आपका, अंबाला में है आपका मेमोरियल, ठीक है, मेमोरियल, ये आपको याद रखना है। और सोनीपत में मैंने आपको बता दिया कौन सा भी आपका सुभाष स्टेडियम। जींद में कौन सा है ये कमेंट करके बताओ, बहुत ईजी है, जींद में बताना है कौन सा स्टेडियम हो जाएगा। क्वेश्चन आपका, हाली पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? ऑप्शंस आपके हरियाणा पंजाब अकादमी, हरियाणा उर्दू अकादमी, हरियाणा संस्कृत अकादमी, हरियाणा हिंदी अकादमी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आपका हरियाणा उर्दू अकादमी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी रहेगा हरियाणा उर्दू अकादमी। फिर से अच्छे से कर देती हूँ, हरियाणा उर्दू अकादमी। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू क्वेश्चन, हरियाणा के किस स्थान पर स्थायी अट्ठाईस हजार, अट्ठाईस सौ मेगावाट का नया शक्ति संयंत्र लगाया जाएगा? ठीक है, अट्ठाईस सौ मेगावाट का। तो ऑप्शन आपके पास रेवाड़ी, गोरखपुर, जींद या फिर सिरसा। तो ये भाई आपका रहेगा इसका आंसर गोरखपुर में, ठीक है। तो अट्ठाईस सौ मेगावाट का नया शक्ति संयंत्र लगाया जाएगा आपका गोरखपुर में। उसके बाद आपका थर्टी थ्री क्वेश्चन है, हरियाणा में ऊर्जा उत्पादन हेतु उत्तरदायी कौन है? हरियाणा विद्युत सुधार आयोग, हरियाणा राज्य विद्युत बोर्ड, हरियाणा ऊर्जा उत्पादन कॉर्पोरेशन लिमिटेड, हरियाणा विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हरियाणा ऊर्जा उत्पादन corporation limited, option number C रहेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है।
उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, रियो ओलंपिक की कांस्य पदक विजेता साक्षी मलिक का जन्म हुआ था तीन सितंबर उन्नीस सौ बानवे, चार अगस्त उन्नीस सौ नब्बे, पाँच मार्च उन्नीस सौ बानवे, छः दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा तीन दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में, ठीक। आपका रियो ओलंपिक 2016 की कांस्य पदक विजेता है ये साक्षी मलिक और ये आपका तीन सितंबर उन्नीस सौ बानवे हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर और कहाँ से संबंधित है? मोखरा गांव रोहतक से ये संबंधित है। उसके बाद आपका थर्टी फाइव क्वेश्चन है, हरियाणा के प्रसिद्ध खिलाड़ी गीता संबंधित हैं। ऑप्शन आपके भारोत्तोलन, शतरंज, एथलेटिक्स या फिर कुश्ती। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा वो हो जाएगा आपका एथलेटिक्स है भाई आपकी गीता जोशी, ठीक है। तो गीता जोशी का जन्म याद रख लेना दो दिसंबर दो दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था। गीता जोशी की एक पूर्व भारतीय टैंक और फील्ड एथलीट एथलीट हैं और ये आपको याद रखनी है। उन्होंने 800 मीटर और 1500 मीटर स्पर्धाओं में कई राष्ट्रीय और एशियाई रनिंग रिकॉर्ड भी स्थापित किए हैं। उसके बाद थर्टी सिक्स क्वेश्चन है, हाल ही में हरियाणा सरकार ने किस बॉलीवुड प्लेबैक गायक को हरियाणा गौरव सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया है? अरिजीत सिंह को, नकाश अजीज को, सोनू निगम को या फिर अभिजीत भट्टाचार्य को? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आपका सोनू निगम, ठीक है। हरियाणा से बिलोंग करते हैं ये और हरियाणा में भी कहाँ से बिलोंग करने हैं कमेंट करके बताना। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है कि सोनू निगम जो हरियाणा से संबंधित हैं तो किस जिले से संबंधित हैं, सभी को बताना है। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है भाई, निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन वह महिला फ्री स्टाइल कुश्तीबाज है जिसमें 2010 में राष्ट्रीय मंडल खेलों में भारत का अब तक पहला स्वर्ण पदक जीता? बबीता कुमारी फोगाट, गीता फोगाट, प्रियंका फोगाट या फिर आपका डबल, ये डबल दे दिया है, एक ही है इसमें। तो इनमें से बताइए कौन सा रहेगा आपका राइट आंसर। तो इनमें से आपका गीता फोगाट है, ठीक है, आपको याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा आपका गीता फोगाट रहेगा, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हरियाणा में भिवानी जिले में विकास कृष्ण यादव ने 2010 में एशियाई खेलों में किस खेल में स्वर्ण पदक जीता? ऑप्शन क्या आपके मुक्केबाज, स्विमिंग, ऊंची कूद, हॉकी। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो ए रहेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। हरियाणा में भिवानी जिले में विकास कृष्ण यादव ने 2010 में एशियाई खेलों में मुक्केबाजी खेल में स्वर्ण पदक जीता है। उसके बाद है आपका फरीदाबाद में नाहर सिंह स्टेडियम किस खेल के लिए प्रसिद्ध है? Football, hockey, cricket, kabaddi. तो नाहर सिंह स्टेडियम आपका क्रिकेट, ठीक है, क्रिकेट खेल से संबंधित है, इंपॉर्टेंट चीजें हैं, याद रखना है। और कहाँ पे है भाई आपके? फरीदाबाद में। उसके बाद आपका फोर्टी क्वेश्चन है, खिलाड़ी राम मेहर का संबंध किस खेल से है? कबड्डी, गोल, गोला फेंक, हॉकी, हेडबॉल। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई आपका खिलाड़ी राम मेहर का संबंध, वो आपका खिलाड़ी राम मेहर का संबंध कबड्डी खेल से है, ठीक है, कबड्डी खेल से संबंधित है आपके खिलाड़ी राम मेहर। हरियाणा सरकार की खेल नीति 2015 के अनुसार कॉमनवेल्थ खेलों में स्वर्ण पदक विजेता को अब दी जाने वाली राशि कितनी है? तो ऑप्शन है आपके सामने डेढ़ करोड़, एक करोड़, बीस लाख, पचास लाख। तो इसका आंसर रहेगा आपका डेढ़ करोड़, ठीक है, डेढ़ करोड़ रहेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे, मोरनी पहाड़ी का उच्चतम बिंदु कहलाता है? करो की चोटी, घरों की चोटी, तोसा चोटी, क्रेसर चोटी।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा भी आपका करू की चोटी कहलाता है, ठीक है। मोरनी की पहाड़ियों पर जो उच्चतम बिंदु है वो करू की चोटी कहलाता है, ना कि गरों की चोटी। फोर्टी फोर क्वेश्चन रहेगा इस वीडियो का। खिलाड़ी राम मेहर सिंह का संबंध बताना है, कबड्डी से, हॉकी से, गोला फेंक, हेडबॉल। तो ये भी रिपीट हुआ ना क्वेश्चन। खिलाड़ी राम मेहर का संबंध अभी बताया था आपका कबड्डी से है। उसके बाद साइना नेहवाल का संबंध बताना है, किस खेल से है साइना नेहवाल का? निशानेबाजी, कुश्ती, बैडमिंटन या फिर हॉकी। तो साइना नेहवाल का जो संबंध हो जाएगा भाई आपका सभी को पता है बैडमिंटन खेल से संबंधित है आपकी साइना नेहवाल। उसके बाद आपका फोर्टी सिक्स क्वेश्चन है, बीजिंग ओलंपिक 2008 में मुक्केबाजी में किस खिलाड़ी का को कांस्य पदक मिला था? पिंकी जाखड़, गगन नागर नारंग, दिनेश कुमार या फिर विजेंद्र सिंह। तो ये मिला था भाई आपका, इसका आंसर रहेगा आपका विजेंद्र सिंह, ठीक है। विजेंद्र को मिला था ये 2008 में मुक्केबाजी में विजेंद्र सिंह को कांस्य पदक। उसके बाद है आपका खेल के क्षेत्र में गीता फोगाट का नाम संबंधित है। तो गीता फोगाट अभी ये क्वेश्चन हमने और तरीके से किया था, मतलब ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, डायरेक्ट आएंगे फिर या फिर इनडायरेक्ट वे में पूछे जाएंगे, ठीक है। किसी तरह से भी क्वेश्चन को घुमा फिरा के पूछेगा तो आपको चीज़ें पता है तो आप इजीली कर लोगे। यहाँ पे पूछा है खेल के क्षेत्र में गीता फोगाट का नाम संबंधित है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा भी गीता फोगाट का कुश्ती से संबंधित है ना, कुश्ती हो जाएगा। उसके बाद आपका प्रीतम रानी सिवा निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़ी हैं जुड़ी हैं? ऑप्शन है आपके क्रिकेट, हॉकी, बैडमिंटन, मुक्केबाजी। तो ये हॉकी से है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। प्रीतम रानी सिवाच का जन्म हुआ था दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौहत्तर में और ये कौन से खेल से संबंधित हैं आपके? हॉकी से, और हॉकी टीम की पूर्व कप्तान भी रह चुकी हैं भारतीय हॉकी टीम की। उसके बाद 49 क्वेश्चन है आपका, क्षेत्रफल के अनुसार निम्न में से हरियाणा का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? अंबाला, सिरसा, पानीपत, भिवानी। तो सबसे बड़ा जो जिला है आपका सिरसा है, ठीक है, आपको याद रखना है। क्षेत्रफल के अनुसार हरियाणा का सबसे बड़ा जिला आपका सिरसा है, दूसरे स्थान पर हिसार हो जाएगा और तीसरे स्थान पर आपका भिवानी हो जाएगा। चरखी दादरी अलग होने से पहले भिवानी का क्षेत्रफल सबसे अधिक था, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। लेकिन अब वो दो बन गए ना उन्होंने, चरखी दादरी और भिवानी, तो अब नहीं है, तो दूसरे स्थान पर आपका हिसार और तीसरे स्थान पर भिवानी। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन रहेगा इस वीडियो का फिफ्टी क्वेश्चन, भजन लाल द्वारा 24 जून उन्नीस सौ इक्यानवे को आकाशवाणी केंद्र किस जिले में बनाया गया था? कुरुक्षेत्र, यमुनानगर, करनाल, जींद। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा, ठीक है, भजन लाल भजन लाल के द्वारा 24 जून उन्नीस सौ इक्यानवे को ये कुरुक्षेत्र, ठीक है, कुरुक्षेत्र रहेगा इसका राइट आंसर। आकाशवाणी केंद्र आपका कुरुक्षेत्र जिले में बनाया गया। तो ये आज की वीडियो के 50 क्वेश्चन थे। आपको ये हमारी सीरीज़ कैसी लगी, ये पहल हमारी कैसी लगी आपकी Haryana GK को कवर कराने की, ठीक है, टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से TOPIC WISE, तो आप ज़रूर बताना है और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, बहुत मेहनत लगती है और आपका जो लाइक है मोटिवेट करेगा। इसी तरह से हम ये सीरीज़ कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। आपके एग्जाम तक आपका Haryana GK का कोई क्वेश्चन नहीं रहेगा, सारे ही क्वेश्चन इसी तरह से टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से आपको मिल जाएंगे हर एक टॉपिक के। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर देना, अगर चैनल पे पहली बार हो और वीडियो को देख रहे हो तो वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना वीडियो को लाइक करके। और जो आपके फ्रेंड सर्कल है स्टडी से रिलेटेड, जो आपके ग्रुप है हरियाणा के एग्जाम की जो तैयारी कर रहे हैं Haryana GK की, तो प्लीज़ मैं बोल रही हूँ उनके पास ही वीडियो शेयर कर देना, ठीक है। तो चलते मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you friends.